दुनिया के सबसे ज़्यादा लोकप्रिय खेल फुटबॉल के आज कोई सबसे बड़े स्टार है तो वह है पुर्तगाल के national football team captain Cristiano Ronaldo. Instagram में 311 मिलियन फॉलोअर्स वाले रोनाल्डो आज दुनिया के सबसे महंगे फुटबॉलर हैं। आज CR7 के नाम से जाने जाते रोनाल्डो के चाहने वाले पूरी दुनिया में मौजूद है। गरीब घर में पैदा हुए रोनाल्डो का यह सफ़र इतना आसान नहीं था, लेकिन उन्होंने हर चुनौती का सामना किया और अपनी कड़ी मेहनत और दृढ़ निश्चय के बल पर आज यह मुकाम हासिल किया है। तो चलिए शुरू करते हैं रोनाल्डो के कुछ Interesting Facts के साथ, फिर एक बार Abu andamani के साथ। माँ मारिया और पिता जोस डिनिस के चार बच्चों में सबसे छोटा रोनाल्डो का जन्म 5 फरवरी 1985 को फंचल, मदीरा, पुर्तगाल में हुआ था। घर इतना छोटा था कि सभी एक ही कमरे में रहते थे, जो बारिश में टपकता भी था। पिताजी म्युनिसिपल में माली का काम करते थे और माताजी घरों में खाना बनाने। चार यूरोपियन गोल्डन शूज़ जीतने वाले रोनाल्डो को बचपन में क्राई बेबी के नाम से जाना जाता था, क्योंकि बचपन में जब भी यह मैच हार जाता तो रोते बहुत ज़्यादा थे। यह आदत आज भी मौजूद है। बत्तीस मेजर ट्रॉफीज जीतने वाले रोनाल्डो की मां ने एक बार सोचा था कि गरीबी और पिता के शराबी होने की वजह से चौथे बच्चे रोनाल्डो को एबॉर्शन करा लिया जाए, लेकिन डॉक्टर ने मना कर दिया था। पांच बार बैलोन डी यानी गोल्डन बॉल जीतने वाले रोनाल्डो को स्कूल से इसलिए निकाल दिया गया था कि उसने अपने टीचर पर चेयर फेंका था, लेकिन यह उनके जीवन का टर्निंग पॉइंट था। रोनाल्डो की मां ने कहा था कि अब पूरा ध्यान फुटबॉल में लगा लो। अब तक के सबसे ज़्यादा साइनिंग अमाउंट यानी जुवेंटस से 100 मिलियन यूरो फीस लेने वाले रोनाल्डो अपनी तरक्की के लिए अपने दोस्त अल्बर्ट का आज भी एहसान मानते हैं। शुरुआती दिनों में फुटबॉल एकेडमी में एडमिशन के लिए अल्बर्ट का चांस होने के बावजूद उन्होंने अपनी जगह रोनाल्डो का एडमिशन कराया। जब उनसे पूछा गया कि उन्होंने ऐसा क्यों किया तो अल्बर्ट का जवाब था कि मैं रोनाल्डो को अपने से ज़्यादा अच्छा खिलाड़ी मानता हूँ। आज भी वह अच्छे दोस्त हैं। चौदह साल की उम्र में डॉक्टरों ने रोनाल्डो का चेकअप किया तो उन्हें फुटबॉल खेलने से मना कर दिया। उनके हार्ट में प्रॉब्लम थी। उन्होंने जानलेवा सर्जरी कराना मंजूर कर लिया, लेकिन फुटबॉल को छोड़ना नहीं। हार्ट सर्जरी के बाद दोबारा मैदान में ट्रेनिंग के लिए आ गए।
18 साल की कम उम्र में अपने देश पुर्तगाल के लिए खेलने वाले यह खिलाड़ी के बदन में एक भी टाटू नहीं है, क्योंकि यह हर साल में दो बार अपना रक्तदान करता है। रोनाल्डो ने अपने टीममेट के बेटे के लिए अपना बोन मेरो भी डोनेट किया है। क्लब्स और कंट्री के लिए 780 से ज़्यादा गोल करने वाले Cristiano ronaldo के लाइफ एंड करियर के बारे में कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया यूनिवर्सिटी में सोशियोलॉजी स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है। चार बच्चों के पिता Cristiano ronaldo ट्रेनिंग सेशन के बाद भी अपना अलग से प्रैक्टिस करना नहीं छोड़ते। कड़ी मेहनत का नतीजा है कि आज यह फुटबॉल की दुनिया का शहंशाह है। अपनी कमाई से गरीबों की मदद तो खूब करता है, चाहे वह अपने गोल्डन शूज़ की 12 करोड़ 35 लाख में नीलामी करके गाजा के बच्चों की मदद हो या 2015 में 36 करोड़ रुपए की नेपाल के भूकंप पीड़ितों की मदद हो। आज क्रिस्टियानो दुनिया भर के फुटबॉल के फैंस की सबसे पहली पसंद है। उम्मीद है कि रोनाल्डो और भी कीर्तिमान के झंडे गाड़ता रहेगा। फिलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स।